कि यहां पर हमने 200 ग्राम फ्रेश क्रीम ली है फ्रेश क्रीम में हम लगबख 100 ग्राम पिसी चीनी डालेंगे या पिसी चीनी आप अपने स्वाद अनुसार भी डाल सकते हैं अब इसको हम अच्छे से फेटेंगे अब इसमें हम थोड़ा सा वनीला एसेस डालेंगे इसकी खुश्बू बहुत अच्छी आएगी उसको भी हम मिला लेंगे यह मैंने एक एपल लिया है एक लिया है थोड़े से मैंने ग्रेप लिये हैं इसको हम इस में फ्रेश क्रीम में मिला देंगे और बिल्कुल एक चम्मच मैंने गार्नीशिंग के लिए रख लिए ये मेरे पास कुछ अनार के दाने हैं वो भी हम इसमें मिला देंगे और एक चम्मच हम गार्नीशिंग के लिए रख देंगे इन सब को हम मिलाएंगे इसको हम फ्रीज में एकदम से ठंडा कर लेंगे उसके बाद हम सर्व करेंगे और इसे सर्विंग गोल में रखेंगे और जो हमने अपने फ्रूट बचा कर रखेते वो हम उपर से डाल देंगे यह हमारी फ्रूट क्रीम बनकर तैयार है अब इसे हम सर्व करेंगे अगर आपको हमारी रेसेपी पसंद आई है आप लाइक करें सब्स्क्राइब करें कमेंट करें और अपने अनुपब हमसे शेयर ज़दी करें